अगर तुम्हारा भी हाथ, तुम्हारा फोराम ऐसे ही पतला है, तो तुम उसे 15 दिन में ऐसा बना सकते हो और अगर तुम लगा तार जो चीजें बता रहा हूं वो करोगे, तो 30 दिन के अंदर में तुम्हारा फोराम ऐसा हो सकता है ऐसी बहतरीन चीजें, ऐसी बहतरीन एक्सरसाइजस बताऊंगा कि तुम देख के हरान रह जाओगे सबसे पहले एक चीज समझो अगर तुम्हें लगता है कि फोराम पूरी एक मसल होती है तो ऐसा बिलकुल नहीं है हमारे फोराम पूरे 20 मसल से मिलके बने होते है बहुत छोटी-छोटी मसल होती है और इन मसल को अगर आप ट्रेन करना चाहते है तो आपको अपनी एक्सरसाइज के जो इंटेंसिटी है जो फ्रिक्वेंसी है वो बढ़ानी होती है इससे मेरा ये मतलब है कि आपको अपने जो फोराम से लगातार ट्रेन करना होता है लगातार एक्सरसाइज करनी होती है तभी आपके जो फोराम से वो अच्छे से ट्रेन हो पाते है हमारे जो फोराम से होते हैं वो हमारी उगलियों से connected होते हैं हमारी जो उंगलियां होती हैं, हम कोई भी चीज उठाते हैं, कोई भारी समान उठाते हैं, अपनी उंगलियों से किसी चीज को पकड़ते हैं, तो हमारी forearm muscles strain होती है, और एक चीज का आप जो हमेशा ध्यान दकीगा, जब भी ये बात आती है कि हमें बड़ी-बड़ी muscles अपने दीरे grow होने लगेगी, आज के वीडियो में कुछ ऐसी exercise बताऊंगा, जो बहुत ही बहतरीन exercises हैं, जिनको आप घर पे भी कर सकते हो, जिम में भी कर सकते हो, और अपनी forearm muscles को, अपनी हाथों को, अपनी कलाईयों को बहुत ज़्यादा मजबूट बना सकते हो, तो बिल्कुल अपनी से करना होता है, बस अपनी जो wrist, अपनी कलाईयों होती है, उनको tight रखके और कुछ इस तरीके का posture perform करना होता है, इस posture को perform करने से हमारी कलाईयों काफी जाज़े strong होती है, उसके साथ में हमारा जो forearm हो भी काफी तेजी से चोड़ा होता है, इस exercise में हम जितने ज़्या हो उसको पकड़ना होता है अपने हाथों में और कुछ इस तरीके से posture को perform करना होता है, इस posture को करने से हमारी gripping काफी strong होती है, उसके साथ में हमारी four arms muscles है वो भी strong होती है, उनमें काफी flexibility आती है, इसमें आप आगे हाथ करके भी कर सकती हो, और साथ में अपने हाथों को CB box या डबबे को लेना होता है, उसमें आप कोई भी चीज भर सकते हो, जिससे वो डबबा थोड़ा भारी हो जाए, उसके बाद में आपको बस अपने हाथों में अपनी उंगलियों के सहारे पकाल के रखना होता है उस डबबे को, आपको 30 सेकंड एक हाथ से फिर 30 सेकंड दूसरे हाथ से पकड़ना होता है, ऐसे ही आपको 5 बार करना होता है और 30 सेकंड पकड़ने के बाद में आप लोगों का जो फोराम मसल से बहुत तेजी से स्ट्रॉंग बनेगी, आपकी कलाईयां स्ट्रॉंग बनेंगी, यह बहुत ही अच्छी एक्सिसाइज है गोल्ड इस्तमाल करो, इसमें आपको शीलाजीत के साचाथ आशोगंधा मिलता है, जो आपके टेश्टर स्ट्रॉंग लेवल को बूस्ट करता है, स्ट्रेस को कम करता है, और मसल मास को बढ़ाता है, सफेज म्यूसलि मिलता है, जो आपकी इम्मूनटी को बूस्ट करता है, और sexual functioning को भी improve करता है गोक्षुरा मिलता है जो आपके endurance level और vitality को improve करता है इंडिया में सभी को आसकलना fatigue syndrome हो रहा है मतलब सभी हमेशा थके से रहते हैं और इसी चीज़ को दूर करने के लिए इस सिलाजीत में आप लोगो स्वण भस्म मिलता है जो आपके शरीर से थकान को हमेशा के लिए खतम करतेगा और आपके शरीर में energy भर देगा ये शिराजीत men हो या women दोनों ही इस्तमाल कर सकते हैं इसमें anti-aging properties हैं उसके साथ में आपकी skin quality को improve करने में मदद करता है और आपके hormonal imbalance को भी ठीक करता है इसे इस्तमाल करने के लिए इसमें दिये गए चम्मस से आपको मटर के दाने के बराबर शिराजीत लेना है और आप इसे पानी या फिर दूद दोनों में ही इस्तमाल कर सकते हैं आज से ही आप इसका daily इस्तमाल करना शुरू कर दीजिए फाइटिका सुद्द शिराजीत गोल्ड काफी cost effective है क्योंकि इतने कम price में आपको market में कोई भी शिराजीत नहीं मिलेगा जिसमें आपको gold resin और silver resin साथ में मिले अब silver resin इस शिराजीत में होने का एक और फायदा है कि ये cooling effect देता है जिस वज़े से इस शिराजीत को हम गर्मियों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं फिर चाहे muscle building करनी हो testosterone बढ़ाना हो या आपको stress free और energetic बनाना हो इन सभी में ये आपकी मदद करेगा फाइटिका सुद्द शिराजीत gold का लिंक आपको description में और pin comment में मिल जाएगा होता है इससे आपके four arms muscles काफी तेजी से strong बनते हैं उसके बाद बात करते हैं अपनी natural exercise की जो की है हमारी finger push up मैंने आपको पहले ही बताया अगर आपको अपने four arms को पलाईयों को मजबूत करना है तो अपनी उंगलियों से आपको exercise करनी हो क्योंकि उंगलियों ही हमारी four arms की muscles से जूड़ी होती है connected होती है तो उंगलियों को अगर आप exercise में लगाओगे तो आपके four arms अपने आप मजबूत होंगे आपको करना है finger push up इसमें क्या करना है पुशक की तरह ही perform करना है बस अपने गुटनों को आपको जमीन में लगा के रखना है और इस तरीके से exercise को perform करना है आप लोग जितरी देर perform कर सो को उतना अच्छा है लेकिन मैं आपको recommend करूँ हो कि आप लोग तीन सेट लगाना और हर सेट में आप लोग 15-15 repetition करना उसके बाद बात करते हैं अपनी अगली exercise की जो कि हमारी एक और wrist attention exercise है जिसे हम dumbbell से कर सकते हैं या किसी भी भारी weight से कर सकते हैं इसमें क्या करना होगा अपने हाथों को अपनी जो कलाईयां उनको आपको किसी चीज़ पर टिका देना होगा उसके बाद में आप लोगो dumbbell या कोई भी weight उठा के कुछ इस तरीके से exercise को perform करना होगा अगर आप अपने हाथ को किसी चीज़ पर टिका दोगे तो आप लोग अपने हाथ का साहरा पुरी तरीके से नहीं ले पाओगे केवाल अपने कलाईयों का इस्तिमाल करता होगे जिस वज़े से आपकी कलाईयों काफी तेजी से strong बनेगी चलिए आते हैं अपनी अगली exercise पर जो की है pull up अभी दिए normal pull up तो हम सभी को पता है लिकिन अगर आप लोग अपने four arms को strong बनाना चाहते हो तो आप लोग किसी रसे को या फिर किसी टावन को किसी बार पे लटका के और कुछ इस तरीके से pull up करना ये काफी ज़्यादा आपके जो four arms है उन पे असर करता है थोड़ी सी हार्ड है बट आप लोग जब करने लगोगे तो दीरी दीरी आपसे होने लगेगा कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करेगा कमेंट करेगा वीडियो में दोस्तों में शेयर करेगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्स्टाइब जरूर करेगा